Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses. Video हम डिस्कस करने वाले हैं standard error and its importance, मानक त्रुटि और उसका महत्व। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, दोनों ही लैंग्वेजेस में डिस्कस करने वाले हैं हम इसे। तो स्टैंडर्ड एरर है क्या? ये एक मैथमेटिकल टूल है जिसका इस्तेमाल किया जाता है स्टैटिस्टिक में। किसको मेजर करने के लिए, किसको मापने के लिए, वेरिएबिलिटी को, ठीक है, परिवर्तनशीलता को मापने के लिए इसका इस्तेमाल करता है। तो ये हमें किस चीज़ में मदद करता है कि जो हमारे पास सैंपल दिया गया है, ठीक है, उसका जो स्टैंडर्ड डेविएशन मानक विचलन है उसके बारे में एस्टिमेट करने के लिए ये हमें मदद करता है। तो इसको हम, इसका जो एब्रीवेशन है वो एस ई के से डिनोट किया जाता है, इसको एस ई से, तो आपको ध्यान रखना है। अगर मान लीजिए शॉर्ट नोट में लिखा लिखा आ गया कि एस ई, ठीक है, write short note on S E, तो आपको याद होना चाहिए कि स्टैंडर्ड एरर को एस ई बोलते हैं। तो जो स्टैंडर्ड एरर है वो किस लिए इस्तेमाल किया जाता है? एस्टिमेट करने के लिए एफिशिएंसी, एक्यूरेसी, कंसिस्टेंसी एक सैंपल की, एक नमूने की दक्षता, सटीकता और संगति, ठीक है, इनको जो है मापने के लिए स्टैंडर्ड एरर का इस्तेमाल किया जाता है एस्टिमेट करने के लिए। और दूसरे शब्दों में अगर हम बोले, ये मेजर करता है कैसे कोई भी सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन जो है कितनी सटीकता से जो पॉपुलेशन है उसको रिप्रेजेंट करता है। भाई हम जो है सैंपल जो है सेलेक्ट करते हैं पॉपुलेशन में से, तो जो हमने सैंपल सेलेक्ट किया है क्या वो पूरे पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो उसको मेजर करता है ये, ठीक है, उसको ये बताता है हमें। तो ये स्टैटिस्टिक ECONOMICS दोनों में हम इसको अप्लाई करते हैं और सबसे ज़्यादा ये यूज़फुल के जो इसका इस्तेमाल किया जाता है वो इकोनोमेट्रिक्स में किया जाता है, जहाँ पे रिसर्चर इसका इस्तेमाल करते हैं रिग्रेशन एनालिसिस को परफॉर्म करने के लिए और हाइपोथेसिस टेस्टिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और हम बात करें इसका इस्तेमाल इन्फेंटियल स्टैटिस्टिक में भी किया जाता है। और हम बात करें इसके कुछ मेजर की in the field of statistics, जिसमें इसके जो हम मेजर देखें स्टैंडर्ड एरर के,
तो उसमें क्या क्या इंक्लूड है हमारे standard error of the mean, जिसको हम एस ई एम के नाम से जानते हैं, standard error of variance, standard error of median, standard error of regression coefficient. Formula हम देख लेते हैं इसका। तो <clears throat> जो स्टैंडर्ड एरर का फॉर्मूला है वो हमारा क्या है, सिग्मा अपॉन में अंडर रूट में एन, ठीक है, ये हमारा स्टैंडर्ड एरर है। तो जो सिग्मा है वो हमारा क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन पॉपुलेशन का, और एन क्या है हमारा नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो हमने सैंपल में से सिलेक्ट किया, हम बोल सकते हैं इसको सैंपल साइज बोल सकते हैं। तो अब सिचुए एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पे स्टैटिस्टिशियन इग्नोर करते हैं पॉपुलेशन को, ठीक है, जहाँ पे वो इग्नोर कर रहे हैं किसी पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन को वो इग्नोर कर रहे हैं, तो वो यूज़ करते हैं सैंपल स्टैंडर्ड डेविएशन को, ठीक है। पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन की जगह किसका इस्तेमाल करना है, वो सैंपल जो सिलेक्ट करा उसके स्टैंडर्ड डेविएशन का, जो एक क्लोजेस्ट रिप्लेसमेंट माना जाता है किसका, पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन का। तो उस जगह पे वो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं, इस फॉर्मूले का यहाँ पे वो इस्तेमाल करते हैं। एस यहाँ पे भाई वहाँ पे क्या था पॉपुलेशन वाले में सिग्मा था, ठीक है, और यहाँ पे क्या लिया है, यहाँ पे एस लिया है, ठीक है। एस क्या हमारा सैंपल स्टैंडर्ड डेविएशन है और एन हमारा वही नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है।
तो इम्पोर्टेंस की अगर हम इसकी बात करें तो हमें यहाँ पे जो है जब हम ऑब्जर्वेशन में से सैंपल को सिलेक्ट करते हैं तो ये हमें मदद करता है क्या एक्सट्रैक्ट करने में पॉपुलेशन से सैंपल मीन को भाई हम जो कैलकुलेट करते हैं तो ये एक सर्व किया जाता है as an estimate of population mean, ठीक है। और सैम यहाँ पे बात करें कि कई बार क्या होता है, जो सैंपल मीन है वो वेरी करता है एक्चुअल पॉपुलेशन मीन से, तो ये एक एड की तरह काम करता है, एक मदद करता है स्टैटिशियन की भाई रिसर्च को आइडेंटिफाई करने में कि भाई किस हद तक जो है वेरिएशन आई है डेटा के अंदर, और कि जहाँ पे जो हमें पता लग जाता है कि जो स्टैंडर्ड एरर है मीन का, भाई यहाँ पे खेल पता लगता है हमें कि स्टैंडर्ड एरर जो है मीन का उसका यहाँ पे जब हमें पता लगता है कि भाई जब जो सैंपल मीन है वो एक्चुअल पॉपुलेशन मीन से ज़्यादा अलग आता है, ठीक है, ज़्यादा वेरी करता है। तो जब सेवरल रैंडम सैंपल हम एक्सट्रैक्ट करते हैं पॉपुलेशन में से, जो स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन है वो एक ज़रूरी बन जाता है हमारे लिए स्टैंडर्ड डेविएशन में, भाई डिफरेंट डिफरेंट सैंपल मीन जो होते हैं पॉपुलेशन मीन में से। अब multiple sample may not be available to statistician, ठीक है, मल्टीपल सैंपल तो उसके पास अवेलेबल नहीं होंगे, तो वो यहाँ पे क्या करता है, standard error of the mean calculate करता है एक सिंगल सैंपल से अपने आप और उसको कैलकुलेट करता है, ठीक है, और डिवाइड कर देता है स्टैंडर्ड डेविएशन जो उसके पास ऑब्जर्वेशन है, और फिर उसका स्क्वायर रूट करता है जो हमने फॉर्मूला पढ़ा है, ठीक है। तो ये HINDI MEDIUM वाले स्टूडेंट यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंस नेक्स्ट स्लाइड में आप लोगों के लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं मैट्रिक्स पॉपुलेशन में जितना, सॉरी प्रोबेबिलिटी में जितना मुझे आप लोगों को कराना था उतना मैंने करा दिया है, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा प्रोबेबिलिटी वाला जो भी आपका यूनिट है। अ, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share and subscribe my channel. Thank you.